पित्रुपक्ष क्या होता है पित्रुपक्ष में हमें क्या करना है सही में जो पितर यानि अपने माता-पिता या अपने दादा-दादी जो गए है गुजर गए है जो मर गए है उनका असर अपने उपर होता है क्या हमें जो पित्रुपंद्रवडा मोलते है जो अभी 18 सप्टेम्बर से शुरू हुआ और 2 अक्तुबर तक रहेगा तो 2024 में सही में उसमें लिए हमें कुछ करना चाहिए करमकांड की कापी है या ज्ञान और ध्यान से भी हम कुछ कर सकते हैं तो अगर जानना चाहते हो तो यह पूरा विडियो अंते तक जरूर देखिए बीच में न तो आईए चलते हैं, मैं खुद के एक्जामपल के साथ आपको यह समझाना चाहता हूँ, और आखरी में यह जो तीन कितावे हैं, यह अनिता मुर्जानी, यह मराधी किताब त्यादी श्मादा मुस्तियो जाला, इंग्लिश में किताब है, डाइंग टूबी, इसके मैं तीजियान फांडेशन का सर्शी का लिकित किताब है, जिनको मैं 16 साल से फॉलो करता हूँ, इनके कुछ एक्जामपल के साथ मैं आपको यह टॉपिक समझाने वाला हूँ, तो चलो आईए शुरुवात करता है, वही रिक्वेस्ट है, पूरा वीडियो अंतक तक देखे, प पहले वीडियो में मैंने कुछ एक्जामपल मेरे परसनल मुर्ती उपरांज जीवन के वारे में मेरे जो अन्भव मैंने शेर किये, उसमें का एक अन्भव मैं इसमें शेर करके आगे के एक्जामपल शेर करूँगा, पहला मेरा शादी होके 5 साल हो गया, तो भी मुझे अधिकार युक्ति उनके पास गए और जैसे हम गए और उनने हमको देखकर मोला कि आपको बच्चा नहीं हो रहा क्योंकि आपको पित्रुदोश है, मैं तो इंजिनियर हूँ, आम जानते हैं, मुझे तो कुछ पता नहीं था, बड़ कुछ आप्शन नहीं था, तो हमने ज हुआ था, और पास साल बाद, पेरा बेटा आज 15 साल का है, तो वो मुझे हुआ, तो ये पहले बार मैंने तब सुना था, बच्पन में मा बोलती थी, आज बजो ले बोलती है, तो मेरा विश्वास नहीं था, क्योंकि मैं बच्पन सही नास्तिक था, मैं मा मुझे बताती ह है, कि जब मैं छोटा था, तो जो भगवान मंदिर में होते है, भगवान के सब मूर्ती निकालता था, और उसमें साथ मेरा चप्पल वहां पे रखता था, तो मा तो कौतु करने के लिए बोलती थी, बट वो इंपक्ट मेरे सबकॉंचेसमान में गया, और मैं नास्तिक बन करना था, तो जैसे सब लोग करते हैं, तो मैंने भी वास्तु शास्त्र को अपनाया, और वास्तु शास्त्र जब मैंने किया ठाना के बहुत ही जाने माने है, उनका नाम यहां पे बताना नहीं चाहता हूं, जब वो आए और उनका जो बंदा आया, वो जब देखा बले आपके कुछ पुरुवज है, जो वास कर रहे है, वो आपके साधना का लाव लेना चाहते है, इसलिए वो यहां पे है, उन्होंने सिर्फ मेरे घर का नकाशा देखे बोल दिया, कि यह वास्तु में आपके पुरुवज है, वो रहते हैं, उन्हें भी आश्यर लागा, क्योंकि फिर मैंने किताबे पड़ी और बहुत सरे अन्हों उसमें थे, और फिर हमने 45 देज, मैंने शमा साधना की, शमा उनसे मांगी और उनको प्रशाद चड़ा देते, उस वास्तु शास्त्रका आगे मैं बोल रहा हूं कि मुझे फाइदा नहीं हुआ, मैं मुझे कर लिया था, बट यह हमी जो टॉपिक चल रहा है, पित्रू दोश को मुझे दूसरी बार उस वास्तों से पता चला, तिसरी बार मैं अगेन एक मेरा परसनल लाइफ का एक्स्परेंस शेर करूं ना चाहता हूं, तो यह बाते नहीं जानता था, विश्वा से नहीं करता था अगेन एक बहुत इंपोर्टन बात है, तो ध्यान से सुनिये, थोड़ा सा, एक दिन रिवाइप गाउं गई थी और मैं अकेला मेरे घर में, पनिवेल के घर में सो रहा था, यह तो मुझे याद नहीं है, अप्राग्समेटली 2010-2011 की आसपास, हाँ, 2011-2011 आकरा या 12 की बात हुए, उस वक में सो रहा था और वो सपने में मैं बहुत डर गया, बहुत डर गया और मुझे लगा कि कोई मुझे उठा के लेके जा रहा है, और मैं च्छत तक लेके गया, और मैं जाना नहीं जाता था, छोड़ो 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 मैं घंडर के उठा गया, और जब उठ गया, तब मैं मेरा पसीना हो गया, तो अकेला थाडर गया झाल भार आया, कुछ है गया, फिरा हुना कि मैं ए niço miten, ये बात सुर् chyba when i so that तो मुझे कोई एक अगे मैं उसका नाम नहीं बताना चारता हूं क्योंकि उससे भी मुझे लाग नहीं हुआ था बट बता रहा हूं तो उस बंदे को मैं घर पे लेके आया कि मेरा बेटा चारपा साल कता उसको मुझे दिखाना था इंहाराष्टर की सोंस्कुल्टिय देखो लंग घर अखोटा लिए जेसे तो मुझे हुआ तो शीमिदल से भी मुझे लाभ नहीं हुआ तो इंसान परेशान होता है तो वह करता है कि कुछ एसे लोग रहते हैं जो गलत काम करते हैं पर यहां पर हम पॉइंट समझे रहे हैं कि उस वक्त जो थे मेरे कोई अंकल थे जो जिनके रियालिटी है जिवीत थे, कुछ अनबन हो गए थी, जो मेरी कुछ बाते उसे एगरी नहीं थी, वो अंकल उसवक्त जिनका माइंड सवेदेंशीन होता है या वीक होता है, यह पॉइंट में यहां पर बताना चाहूँगा, जिनका वीक होता है या सवेदेंशीन होता है, उनके साथ यह नेक्स्ट, और दो मैं बताने वाला हूँ, अगे मेरे कुछ कजीन भाई, और एक मेरे दोस्त है, उनके यहां पर, उनके दो बेटियों को, दोनों को बेटियों को, अच्छे का से थी, 9th, 10th, 8th, 9th, 10th में, और उनको कुछ गलत आतना उने पकड़ा था, और उनको जब तक उस एक्सपर्ड के पास जाके उनसे इलाज नहीं किया, तब तब उनको इलाज नहीं हुआ, तो ये मैंने खुद देखा है, खुद जाना है, जिनका वीक मैंड है, वो तुड़ा सजेग हो जा है, और आपने मन को स्ट्रॉंग करने के लिए या तो साधना करे, या फिर हम जैसे माइंड ट्रेनर होते हैं, उनके साथ रहे कर आपने माइंड को स्ट्रॉंग करेंगे टेकनिकन सीखाते हैं, वहां सीखें, उसके बाद ये हो गया, तो आप भी बहुत लोगों से सुना था, सुनके रखा था, बट ये सब जानकरी, और मेरा पहला वीडियो में मैंने कुछ experience share किये है, वो अभी आप जाके जरूर देख सकते हैं, तो मुझे ये पक्का पता है, कि यस, ये मुर्तियों के उपरान जीवन होता है, वहां के आपके जो पूरवज है, वह होते हैं, और उनके भावनाओं का असर आप पर होता है, और आपकी भावनाओं का असर उन फीच्छा फूरी नहीं हुई, तो इच्छा आपके माध्या मेरे पिताजी, उनके पिताजी, उससे आया न उनकी कुछ इच्छा है थी उस-प्रॉपर्टी के रलेटेडर या उनके गावं में होगी, तो वह बहुती है, तो वह पूरा करने के लिए कुछ कर्मकार्ण बने हैं तो कुछ लोग कर्मकार्ण करते हैं बढ़ मुझे कुछ भी उसका जाने करे लिए इसलिए मैं आपके कुछ बोल नहीं रहा हूं जो मुझे पता है मैं आपको बताना चाहता हूं क्यूं कि इसका असर मैंने देखा है मेरे उपर कि कभी अपना इमोशन्स जागरूद होते हैं अभी लोगों को ट्रेनिंग देते हैं मैं खुद भी ट्रेनिंग लेता हूं 15 लाक रुपए से ज्यादा मैंने ट्रेनिंग ले खर्चा किया है 25 से ज्यादा अध्यादनी गुरू से के पास जाके नॉलेज लिया हुआ है तो कुछ इमोशन्स अगर हम देखेंगे तो कही ना कहीं यह रूट में यह होता है और अगर हम उस पर काम करेंगे तो हमें उसका पाइदा रिजल्ट होता है जिसका मुझे यह किताब जैसे यह किताब अगर आप देखोगे 2016 में यह प्रकाशित हुए यहाँ पे देखो के 2016 में और 2019 में मैंने यह किताब पड़ी बले ही 2019 में है किताब पड़ी बले वे सर्शी के साथ जुड़ा हूँ पिछले 16 साल से बट फिर भी तीन साल लगी यह किताब मेरे पास आने में च्छमा का ज़दु यह किताब और इस चाप्टर में उन्होंने समझाया सर्शी ने पत्थर की लकिरों से मुक्ति उसमें कैरी उसमें मुर्तोकों से जुड़ी लकिरे उसके बारे में समझाया जब मैंने से समझा और मैंने इंप्लिमेंट किया तो मुझे इसका ज्यादा लाग हुआ और आपको इस किताब में मै प्रेमान जिली कैसे आरपन करें यह फ्री का सेशन है तो मेरा रिक्वेस्ट है आप जरूर अटेंड करें इसका लिंक में डाल दूगा पिछले साल मैंने 2021 में यह किया था प्रोग्राम यह किताब पढ़ने के बाद मुझे उतकंटा देगी तो मैंने किया था तो मैंने देख करें तो ध्यान और ज्यान से आपके पुरोजों के साथ जो कर्म बंदन बंदे हैं जो कर्मिक अकाउंट हुआ है वो हो जाएगा और आप उनको ग्यान और ध्यान की माद्व से क्या मदद कर सकते हैं जो बेस्ट मदद है वो बेस्ट मदद आप कर सकते हो और प्रियाप कॉ कि मैंने कुछ सुना है वो कुछ कर्मकांड में हजारों लाखों रुपया लगता है और होता भी नहीं होता है मुझे नहीं पता पर यहां पर प्रियोंप कॉस्ट और इफेक्टिव तरीक से होता है इसके लिए मैं आपको अगे दूसरा एक्जामपल देना चाहूंगा इस कि चुवीस घंटे बाद डॉक्टर ने फिर से बोला कि जिल्दा है लगे सब मेडिकल रिपोर्ट उसका रिसर्च यह बहुत ही फेमस किताब है इसका डाइंटू भी यह आप जरूप पड़े और मरने के बाद हो वहां गई कि अध़ चेरी निंका इदर है डाप्टर ने डेट टिकलर करने किया है सब लोग रो रहे है इसकी भाई आ रहा है मारो रही है और यह जब वहां गई उत्ति उपरान तब उनको उनके पिताजी मिले और पिताजी ने उनको बताया उनके साथ कम्निकेशन हुआ पिताजी न तुमारा काम अभी नहीं हुआ है तुमारा पूर्थवी का काम बचा है तो बोले तुम निर्रह लेना में तुमको गैड करने का काम कर सकता हूं और फिर वह आगे चली एक लाइन के पास जाती है पिताजी बोले यह लास्ट लाइन है यहां से तुम इस दुनिया में खिल गिया और तुमारा कैंसर हुठ हो जाएगा उसको बात समझ में आती है चानल पर चानल पर विडियो देख सकते है उंसी मेरे पास किताब में आपको जानकर देना चाहता हूं जिवात्मा जगत के नियम जिवात्मा जगत के काईदे इस किस्ताब में बहुत सारे एक्जामपwyn दिये हैं कि मरने के बाद क्या होता है से लएत होते हैं अब takie आपने पूर्वां अपने सब्संद्द Annika पिसे मदद कर सकते हो कुछ हैν अंजेस होते हैं देव दूत होते ही की बाते लगे सब फाल्तू काम है साइंस मैं इंजिनियर वो मुझे सही बाते लगते आज मेरा बिटा 15 साल का है वह शायद मेरे चले गए वह बहुता है बहुता है आप तो ठीक है हरेका अलग-अलग यात्रा चल रही है मैं मेरे जीवन के एक्स्पिरेंस से आपको बता रहा हूं कि यह सब यूटूब पे डालूंगा पेस्बूप पे आए जाएगा मेरा डालने का इंटेंशन एक ही है दो इंटेंशन है सौरी पहला इंटेंशन है कि आप अभी जो 22 सप्टेंबर को जो श्वीर हो रहा है जो क्रिया और कोस्ट है वह आपके और पुर्वजे के बीच में कार्मिक अकॉंट बने है वो सही अधिकारी पुरुष यानि सर्शी जो है तेजियान पॉंडिशन जिनको मैं 16 साथ से पॉल्व करता हूं और मैं बहुत उनके लि को वहां तक जोड़ों पर दूसरा मएं से ऊसकत rope टॉंड़ दालोंगा है जो कलत जिए नहत्रा था मैंने स्रियान्स जांला केẵने दस दिन का अभी दोहजार चोब दोहजार चोबिस में ही जून में बेंगलोब में क्विरा मिड़े मेड़े वहां पर जाके दस दिन का ट्रेंडिंग प्रोग्राम किया था से आस अगा बहुत ही अच्छे ट्रेनर है और स्पिरिचल लेटिक के स्पिरिचल कोच है उनकी भी वीडियो पूरवांजले के उपर है तो वह आप कभी भी कर सकते हो है बट समझ के साथ अंडेस्ट टॉपी को पूरा समझना है तो यह 22 तारीक पाला जोग प्रोग्राम है वह आप करें यह मेरा पहला इंटेंशन है और दूसरा इंटेंशन जैसे मैं आपको वीडियो शु उप्री में ही सिखाता हूं वो प्री में ही बताता है यह वाला पाट है उपने हैं के नीचे आ जाएगे तो आप उसका जरूर लाब ले और फित्लु पक्षे चल रहा है इसमें हमारे शुमर्णे इसका रिसर्च करके रखा है कि 15 दिन्या करना चाहिए इसका सायंस मुझे पता है मैं इसका study करके शायद अगर कुछ study होके research करके मिला तो मैं next time वीडियो बनाऊंगा उसके उपर आज के डेट में लेगी नहीं पता है जो है पता देया जो नहीं हो पता बट मैंगजीमों लोग करते कुछ तो उसके पीछे विज्ञान होगा जो करंपांड होगा जिस से ज्यादा से ज्यादा लोगों परोड करें उनके पास भी नॉलेज को पहुंचाए अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजे और लाइक वाला बटन थोड़ा सब दबा देजिए वीडियो यूट्यूब के अलगरेदम में आया ज्यादा ज्यादा लोगों पहुंचे अपने फिर से एक बार अंतर तक वीडियो देखा इसके रिए धन्यवा फिर मीलते हैं नेक्स्त थैंक्यू भरी मुच्छ